तो आज की इस वीडियो में मैं Instagram threads एप्लीकेशन के बारे में बात करने वाली हूँ कि इसे हम कैसे यूज़ कर सकते हैं, इस पर अकाउंट क्रिएट कैसे कर सकते हैं और साथ ही साथ इसको डाउनलोड कहाँ से कर सकते हैं। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली इस वीडियो में, तो इस वीडियो को बिना स्किप किए स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर लेना है। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि ये threads है क्या। Instagram ने एक फ़ीचर को लॉन्च किया है threads करके, ये अलग से भी एप्लीकेशन है और आपको डायरेक्ट Instagram में भी मिल जाएगा ये फीचर्स। तो ये बिल्कुल ट्विटर की तरह है, यहाँ पे आप पोस्ट कर सकते हैं फ़ोटोज़, वीडियोज़ और किसी भी पोस्ट पे आप अपना ओपिनियन शेयर कर सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे इस तरीके से आप कमेंट कर सकते हैं। तो इस तरीके से इसका होम पेज है। उसके बाद देख सकते हैं नीचे की तरफ हमें सर्च का भी ऑप्शन मिल रहा है। यहाँ से आप सर्च करके कुछ भी आप देख सकते हैं, जो भी जिस भी न्यूज़ या फिर जो भी आप जानना चाहते हैं जिस भी पोस्ट के बारे में, तो आप यहाँ से सर्च करके देख सकते हैं। उसके बाद देख सकते हैं नीचे की तरफ उसके बगल में यहाँ से हमें थ्रेड को पोस्ट करने का ऑप्शन मिल जाता है, यानी कि यहाँ से हम कुछ भी पोस्ट कर सकते हैं। तो आप इस तरीके से कर सकते हैं इस एप्लीकेशन को यूज। उसके बाद देख सकते हैं अब नेक्स्ट जो ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ से आपका जो भी फ्रेंड रिक्वेस्ट किसने भेजा है, आपने किसको फॉलो करा है, किसने आपको फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजा है, वो सारा यहाँ पे इस तरीके से आ जाएगा। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे बगल में हमें प्रोफाइल का ऑप्शन मिल रहा है। तो ये जो प्रोफाइल है कुछ इस तरीके से है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसमें भी इसका जो नेम है वो अलग है, यूज़र नेम अलग है। आप यहाँ पे भी अपना डीपी लगा सकते हैं, यहाँ पे आप अपने प्रोफाइल को एडिट कर सकते हैं, यहाँ से आप अपने बायो को ऐड कर सकते हैं और यहाँ से आप थ्रेड को क्रिएट कर सकते हैं। तो इस तरीके से ये सिमिलर Instagram यानी कि जो भी सारे सोशल मीडिया है उस तरीके से ये भी एक एप्लीकेशन है जिसको Instagram ने लॉन्च किया है। तो आप भी इस पे अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो अब बात करते हैं कि इसको डाउनलोड कहाँ से करें। तो इसको सिंपली हमें अपने प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। तो हमें यहाँ से अपने फ़ोन के प्ले स्टोर पे आ जाना है। यहाँ पे आने के बाद हमें सर्च कर लेना है थ्रेड करके। तो यहाँ पे मैं सर्च कर लूँगी। थ्रेड सर्च करते ही देख सकते हैं सबसे ऊपर यहाँ पे threads का ऑप्शन आ रहा है, तो हमें इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते ही देख सकते हैं यहाँ पे हमें threads एप्लीकेशन देखने को मिल रहा है। तो यहाँ से आप इंस्टॉल कर ले। मैंने ऑलरेडी पहले से इंस्टॉल करके रखा हुआ है, इसलिए यहाँ पे ओपन का ऑप्शन आ रहा है। आपके फ़ोन में यहाँ पे इंस्टॉल का ऑप्शन आएगा, तो यहाँ से आप इंस्टॉल कर ले। इंस्टॉल करने के बाद यहाँ से आप इसे ओपन कर ले। ओपन करने के बाद आपको साइन इन करने का ऑप्शन मिलेगा, तो साइन इन कर लेना है। एक यूज़र नेम को बना लेना है। उसके बाद एक फ़ोन नंबर या फिर ईमेल आईडी को देके इस तरीके से अपने आईडी को क्रिएट कर लेना है। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे आपको प्रोफाइल पिक लगाने का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ से आप अपने डीपी को लगा लें। और देख सकते हैं यहाँ पे आपको ऐड बायो का भी ऑप्शन मिल रहा है, तो यहाँ पे हम ऐड बायो पे क्लिक करके यहाँ से हम अपने बायो को भी इस तरीके से यहाँ पे डाल देंगे। तो एक बहुत ही सिंपल सा एप्लीकेशन, इसको आप बहुत ही आसानी से यूज़ कर सकते हैं। ये अभी नया नया लॉन्च हुआ है तो आप इसे बहुत ही अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे बना लिया है अपना अकाउंट Threads पे। अगर आपने नहीं बनाया है तो आज ही बना ले अपना अकाउंट्स। ये एक बहुत ही सिंपल सा एप्लीकेशन है, इसमें ज़्यादा कुछ ताम झाम नहीं करना है। सिंपली इस पर आपको फ़ोटोज़ वीडियोज़ देखने को मिलेगा, अपना उस पर ओपिनियन डालने को मिलेगा। इस तरीके से आप जो भी पोस्ट या फिर जो भी न्यूज़ वगैरह जाना चाहते हैं, मतलब ये सेम ट्विटर की तरह एप्लीकेशन है, तो आप भी इसको बहुत ही आसानी से यूज़ कर सकते हैं। सो आई होप कि आपको ये छोटी सी जानकारी अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी हो तो जाते जाते मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक भी करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं।